नमस्कार दोस्तों, निमी टेक्निकल में आप सभी का स्वागत है। पावर सिस्टम का आज हमारा अंतिम क्लास है और जब से हमने पावर सिस्टम जैसे यूनिट से क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट किया तभी से आप जैसे विद्यार्थियों से हमें ढेर सारा प्यार और ढेर सारा सपोर्ट मिला है, इसलिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा मैं। देखिए पावर सिस्टम जो है ना, सिंगल यूनिट पावर सिस्टम से आज हम 150 क्वेश्चनों को सॉल्व कर चुके होंगे और इस 150 क्वेश्चन का जो कंटेंट है आपके नोटबुक तक पहुंच चुका होगा और इसका pdf भी आप प्राप्त कर सकते हैं NiMi Technical Classes के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल से, है ना। तो आज का जो क्लास है एक अच्छे मोटिवेशन के साथ स्टार्ट करते हैं जो रियल में आजकल के स्टूडेंट जो है इस चीज़ों से गुजर रहा है। सुनेगा आज का मोटिवेशन क्या है आपका, डरने से कभी कोई सपना नहीं होता है पूरा, ये हकीकत है, है ना। डरने से कभी नहीं होता है किसी का सपना पूरा, लड़ना पड़ता है कभी कलम से, कभी हालातों से, तो कभी अपने आप से। और हर स्टूडेंट लड़ता है कभी कलम से, कभी अपने आप से, तो कभी हालातों से, और जीतता वही है जो शिद्दत से लड़ता है। आप जरूर जीतेंगे, बस लड़ना मत छोड़िएगा, है ना। देखिए दोस्तों, ये जो पावर सिस्टम का है लास्ट क्लास है, दसवां क्लास, इसमें दसवां क्लास दस क्वेश्चंस हैं और एक भी क्वेश्चंस को मिस आपको नहीं करना है। टारगेट आप सभी को पता है क्या टारगेट हम लेकर के चल रहे हैं, पूरा Playlist आपके सामने पड़ी है इस पावर सिस्टम का। एक एक क्लास को आप देखिएगा, हर एक क्लास अपने आप में बिल्कुल नेक्स्ट लेवल का है। जब आप इस क्वेश्चनों को दोस्तों सॉल्व करेंगे, देखेंगे वीडियो को, तब आप अनुभव कर पाएंगे कि जो 150 क्वेश्चन है एक्चुअल में ये क्वेश्चन है कहां से, है ना। देखिएगा इसका आपको pdf मिलेगा टेलीग्राम चैनल पर, इसको ज्वाइन जरूर कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है। देखिए दोस्तों 141 नंबर का जो क्वेश्चन है ये हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, है ना। ये जो आईटीआई से संबंधित जितने भी दोस्तों भारत के केंद्रीय एवं राजकीय स्तर के आईटीआई इलेक्ट्रीशियन से संबंधित प्रतियोगी परीक्षाएं हैं सभी के लिए काम आएगा, चाहे आप रेलवे एएलपी के लिए, रेलवे टेक्नीशियन के लिए, यूपीपीसीएल, BARC, डीएफसीसीआईएल के लिए, हर किसी का सिलेबस देखिए 90% मैच करता है। अगर आप कहेंगे सर डीएफसीसीआईएल के लिए अलग से थ्योरी पढ़ाओ, तो ऐसा कोई टीचर नहीं है जो आपको अलग से थ्योरी पढ़ाएगा, क्योंकि थ्योरी तो एक ही है, है ना। पावर सिस्टम यही है जो रेलवे में भी पूछा जाएगा और यूपीपीसीएल में भी पूछा जाएगा, कहीं भी पूछा जाएगा, पावर सिस्टम तो पावर सिस्टम ही होता है। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि वोल्टेज का आयाम बढ़ाने से लाइन लॉस कैसे कम हो जाती है। बड़ा कॉमन सा सवाल है, इसका आंसर शायद तक बहुत कम स्टूडेंट जानते हैं और अगर किसी को पता भी है तो शॉर्ट वे में पता है, एक्चुअल में फॉर्मूला क्या कहता है उसको देखते हैं। क्या बोला जा रहा है कि वोल्टेज का आयाम बढ़ाने से लाइन लॉस कैसे कम हो जाती है। देखिएगा यहां पर बात आती है सबसे पहले किसकी, पावर की। पावर बराबर वी आई कॉस फाई होता है। वी आई कॉस फाई ये क्या है, पावर है। यहां से अगर आप करंट निकालते हैं लाइन का, लाइन का करंट अगर निकालेंगे तो क्या बनेगा फॉर्मूला, पी बराबर वी cos phi, ये क्या बन गया आपका फॉर्मूला बन गया, ठीक है ना। हमें क्या बोला जा रहा है लाइन लॉस के बारे में, तो अगर हम लाइन लॉस यहां पर देखते हैं यानी कि पावर लॉस, पावर लॉस या फिर लाइन का करंट अगर आप निकालेंगे तो फॉर्मूला क्या बनेगा, पी स्क्वायर इंटू आर बटा V square into cos square theta. ये क्या बन जाएगा, ये आपका फॉर्मूला बन जाएगा। ये क्या है आपका एक फॉर्मूला है। इस फॉर्मूला में देखिए, इस फॉर्मूला में कुछ कंपोनेंट है ट्रांसमिशन लाइन के, जैसा कि आपका हो गया पावर, जैसा कि आपका हो गया प्रतिरोध और जैसा कि हो गया आपका कॉस फाई। अगर ये तीनों पैरामीटर्स, ये क्या है, ये ट्रांसमिशन लाइन के पैरामीटर्स हैं, अगर ये तीनों पैरामीटर्स क्या हो जाएं, नियत हो जाए, तो उस केस में क्या बचेगा, उस केस में देखिए यहां पर जो पावर लॉस है ये किसके समानुपाती हो जाएगा, पावर लॉस आपका वोल्टेज के व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगी। यानी कि अगर आप वोल्टेज को जितना अधिक बढ़ाते हैं आपका पावर लॉस उतना ही कम हो जाएगा। वोल्टेज को बढ़ाइए पावर लॉस घटता जाएगा, वोल्टेज बढ़ाइए पावर लॉस घटता जाएगा। और एक्चुअल में आपसे यही कहा रहा है, कह, कहा जा रहा है कि वोल्टेज का आयाम बढ़ाने से लाइन लॉस कैसे कम हो जाती है, तो इस प्रकार से कम होती है। लेकिन इस पैरामीटर्स को आपको ध्यान रखना है, चाहे वो पावर हो, प्रतिरोध हो, कॉस फाई हो, इसको जब आप कांस्टेंट मानेंगे तभी आपका वोल्टेज बढ़ाएंगे तो फिर आपका पावर लॉस जो है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा, ये इसका आंसर है, ऑप्शन कुछ भी नहीं है क्योंकि एक फॉर्मूला के तहत मैंने आप, मैं आपका ये जो, अ, कंटेंट था ये कंटेंट फॉर्मूला के तौर पर देना चाहता था, इसलिए कोई भी ऑप्शन जो है आपके सामने नहीं प्रेजेंट किया, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, वितरण और संचरण लाइन में लगा कुचालक का जो आकार है, है ना, किसका आकार पूछा जा रहा है यहाँ पर, कुचालक का जो आकार है ये टोपी नुमा क्यों होता है। अब देखिए जनरली ना बहुत सारे स्टूडेंट को ये पता भी है, पहले से ही पता है इसका आंसर कि इसका आकार कैसा होता है, टोपी नुमा होता है, क्यों होता है। तो कई सारे स्टूडेंट अब यहाँ पर कमेंट करके ये बोल सकते हैं कि सर बरसात का पानी जो है इसके अंदर ना चली जाए इंसुलेटर के अंदर, इसलिए हम इसको टोपी नुमा बनाते हैं, वातावरण और नमी से ये अप्रभावित रहे इसलिए टोपी नुमा बनाते हैं। मतलब कि कई सारे जवाब, और सारे स-, आपके जवाब सही भी हैं, ऐसा नहीं कि आपका जवाब गलत है, बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ बिल्कुल अलग जवाब एक और है कि इसका फ्लैश ओवर डिस्टेंस को घटाने के लिए भी हम इसको टोपी नुमा बनाते हैं। अब ये फ्लैश ओवर क्या है इसको समझिएगा। फ्लैश ओवर किसको कहते हैं, देखिए ये क्या है, ये, ये है आपका वायर, ये क्या है ट्रांसमिशन लाइन में ये एक वायर गई है, है ना, ये क्या है, ये एक स्टैंडर्ड या फिर बंडल वायर है। इसी वायर में यहाँ पर क्या लगा होगा, एक सेल्डिंग लगा होगा, और यहाँ पर क्या लगी है, ये इंसुलेटर लगे हैं। इस प्रकार से सीरीज में इंसुलेटर कनेक्ट है। हर एक इंसुलेटर जो है ना, ये 11 केवी के लिए डिजाइन किया गया है। किसके लिए? 11 केवी के लिए। ये इसका डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है। ये इसका क्या है? Dielectric strength. जब ये इंसुलेटर अपने डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ को समाप्त कर देगा ना, उस कंडीशन में ये क्या बनेगा, ये एक कंडक्टर की तरह व्यवहार करने लगेगा, ठीक है ना। फिर जब ये कंडक्टर, तो कंडक्टर में क्या होता है, करंट फ्लो होता है, तो इसके माध्यम से भी करंट फ्लो होने लगेगा। अब ये जो सील्डिंग है, ये तो क्या है, ये तो इंसुलेटर है, है ना। ये क्या है, ये है आपका इंसुलेटर और ये है सील्डिंग। अब ये सील्डिंग क्या है, तो जिसको आप कहते हैं गार्ड रिंग, जिसको आप क्या कहते हैं, गार्ड रिंग, है ना। तो ट्रांसमिशन लाइन में भी गार्ड रिंग होता है। ये गार्ड रिंग एक्चुअल में है क्या ना, ये अर्थ के साथ इस प्रकार से ग्राउंड किया हुआ है, यानी कि इसको अर्थ के साथ ग्राउंड कर देते हैं। हम क्यों करते हैं, जैसे कि सर्ज वोल्टेज या फिर सर्ज करंट आए ना, उस सर्ज करंट को ये ग्राउंड कर दे। लेकिन ये अगर कम अमाउंट में वोल्टेज है और कम अमाउंट में फॉल्ट करंट है, उस करंट को ये एक पाथ प्रदान नहीं करता है अंडरग्राउंड करने के लिए। और जैसे कि ये आप इंसुलेटर देख रहे हैं ना, जब इंसुलेटर का डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ समाप्त हो जाएगा, उस कंडीशन में क्या होगा, इसके माध्यम से करंट फ्लो होने लगता है और ये इसके संपर्क में होता है, इस सील्डिंग के, है ना, इस सील्डिंग के संपर्क में होता है। और सील्डिंग किसके संपर्क में है, अर्थ के संपर्क में है। और जैसे ही देखिए अर्थ इस वायर के माध्यम से ये ग्राउंड होने की कोशिश करेगा, ये करंट तो हो नहीं पाएगा क्योंकि रेजिस्टेंस का मान बहुत अधिक है। उस केस में क्या होता है, स्पार्किंग होने लगती है, उसी को कहा जाता है फ्लैश ओवर। उसी को घटाने के लिए क्या करते हैं हम, इसको टोपी नुमा बनाते हैं, टोपी नुमा आकार बनाते हैं वितरण और संचरण लाइन में। और आप सभी को पता है ये जो सील्डिंग है ना, वितरण लाइन में भी लगाई जाती है और फिर ये ट्रांसमिशन लाइन में भी लगी होती है। नेक्स्ट है कि संचरण लाइन में पतला वायर क्यों प्रयोग किया जाता है। फिर एक फॉर्मूला है, इस फॉर्मूला को समझिए। ये फॉर्मूला आपका कई सारे क्वेश्चंस क्लियर कर सकता है, कई सारे क्वेश्चंस का जवाब दे सकता है। यहां पर सबसे पहले बात किसकी आ रही है, पतला वायर की आ रही है। तो देखिए पतला वायर की आ रही है, मतलब कि वायर का रेजिस्टेंस, वायर का रेजिस्टेंस क्या होता है, आर बराबर होता है, देखिए रो इंटू एल, है ना, आर बराबर रो इंटू एल बट्टा ए, ठीक है। यहां तक बात सभी को समझ में आ गई होगी। यहां से देखिएगा ये जो आपका ए है ना, ए बराबर अगर फॉर्मूला आप तैयार करेंगे तो क्या हो जाएगा, रो इंटू एल बटा आर, ठीक है। जैसा कि अभी पहले वाले क्वेश्चन में मैंने निकाला था लाइन का लॉस या फिर पावर लॉस या लाइन का करंट बराबर क्या सूत्र बना था वहां पर, पावर स्क्वायर इंटू are बटा V square into cos square theta. ये आपका क्या बना था, ये आपका फॉर्मूला तैयार हुआ था। ये फॉर्मूला तक, ये फॉर्मूला तो बन गया। देखिए अगर इसी के अकॉर्डिंग इस फॉर्मूला को हम सेट करें तो कैसे सेट करेंगे, ए बराबर क्या हो जाएगा, देखिए ए बराबर क्या है, रो इंटू एल, तो आप यहां पर लिखिए रो इंटू एल बटा क्या है, आर। अब यहां से हमें देखिए हम, हमें यहीं से आर निकालना है, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, देखिए आर बराबर होगा आपका power loss into V square into cos square theta बटे पावर स्क्वायर। ये फॉर्मूला बनेगा अगर हम आर यहां से बाहर निकालें इस सूत्र से, तो ये आर हमें मिल गया। अब इस आर को हमें कहां रखना है, मान को यहां पर रखना है ना, power loss into V square into cos square theta बटा, अब ये जो P है ना ये कहाँ चली जाएगी, ऊपर जब जाएगी तो हम यहाँ पर लिख देंगे P square. ये एक नया सूत्र बन गया। अब इस सूत्र में ना कई सारे पैरामीटर्स आपको झलक रहे होंगे, जैसे कि ये आपका क्या है, रो है। ये पैरामीटर्स क्या क्या है देखिए, देखिए रो हो गया, लंबाई L हो गई, पावर हो गया और पावर लॉस हो गई है ना, और आपका क्या होगा, कॉस फाई हो गया। ये सारे पैरामीटर्स हैं। इन सभी पैरामीटर्स को आपको क्या करना है, कांस्टेंट मानना है। क्या करना है, कांस्टेंट मानना है। और कांस्टेंट जब मान लेंगे तो ए जो है ना ये किसके व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा, वोल्टेज के व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा। अब देखिए ना, आप वोल्टेज को बढ़ाइए, कितना आप बढ़ा सकते हैं वोल्टेज को, वोल्टेज को आप कितना बढ़ा सकते हैं, 765 किलो वोल्ट तक बढ़ा सकते हैं। तो बढ़ाते जाइए वोल्टेज। ये जो एरिया है ना ये किसका कटा क्षेत्रफल है, वायर का कटा क्षेत्रफल है, ये पतला होता जाएगा, है ना। और जितना आप वोल्टेज को बढ़ाएंगे उतना ही पतले तार से, उतने ही आप पतले तार से क्या कर सकते हैं, मैक्सिमम वोल्टेज को ट्रांसफर कर सकते हैं, है ना। क्या कर सकते हैं, मैक्सिमम वोल्टेज को आप ट्रांसफर कर सकते हैं। तो देखिए यही आपसे पूछा गया था एक्चुअल में कि वोल्टेज को आप जितना बढ़ाएंगे, ये ए क्या है, ये ए है वायर की कटा क्षेत्रफल। ये क्या है, वायर का कटा क्षेत्रफल, है ना। वायर का क्या है ये, कटा क्षेत्रफल, यानी कि वायर उतना ही पतले वायर से आप हाई वोल्टेज को ट्रांसमिट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो देखिए इसका pdf भी आपको मिलेगा, आप टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, ठीक है ना। देखते हैं अगला क्वेश्चन, पिन इंसुलेटर की सबसे बड़ी कमजोरी किसे माना जाता है? रिप्लेस का ना होना, नमी से असुरक्षित होना, तापमान से असुरक्षित होना या सुंदरता में कमी। तो सुंदरता में तो बिल्कुल भी कमी नहीं रहती है, ये ग्रे कलर की दिखाई देती है और काफ़ी अट्रैक्टिव होती है, दिखने में भी काफ़ी सुंदर ब्यूटीफुल होती है, है ना। तो तापमान से असुरक्षित या नमी से असुरक्षित, है ना, तो नमी से सुरक्षित रहती है और टेम्परेचर से भी सुरक्षित रहती है। कितना भी टेम्परेचर देखिए वातावरण का हो जाता है, लेकिन टेम्परेचर की वजह से कभी भी पिन इंसुलेटर, कोई भी इंसुलेटर खराब नहीं होती। रिप्लेस ना होना, यही इसका सही आंसर होगा कि इसको हम रिप्लेस नहीं कर सकते, ये सबसे बड़ी कमजोरी होती है ट्रांसमिशन लाइन की। अब देखिए यहां पर अगर सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर लगी होती ना, ये क्या है, ये एक कंडक्टर है, देखिए ये क्या है, ये एक ये एक वायर है, है ना, स्टैंडर्ड वायर। अब यहां पर इंसुलेटर लगा हुआ है, ये क्या है, ये आपस में इंसुलेटर कनेक्ट है। ये किस प्रकार का इंसुलेटर है, यहीं पर शील्डिंग रिंग है। ये सस्पेंशन टाइप का, ये किस प्रकार का है, ये सस्पेंशन टाइप का इंसुलेटर है, सस्पेंशन टाइप का ये इंसुलेटर है। अगर इस इंसुलेटर में एक भी इंसुलेटर अगर ये खराब भी हो गई ना, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं, यानी कि बदल सकते हैं। और पिन इंसुलेटर में ऐसा नहीं होता है। यही इसकी क्या है, सबसे बड़ी कमी मानी जाती है, है ना, सबसे बड़ी यही इसकी क्या है कमजोरी कि इसको हम चेंज नहीं कर सकते। स्ट्रेन कुचालक को किस स्थिति में स्थापित किया जाता है, तो हमेशा याद रखिएगा इसको हम क्षैतिज अवस्था में ही स्थापित करते हैं। और जो स्ट्रेन कुचालक है ना, इसको इस्तेमाल कहाँ पर किया जाता है ये जानना आपके लिए जरूरी है। तो देखिए जैसे कि ये एक नदी बही हुई है, ये क्या है, ये एक नदी है, है ना। ये देखिए ये एक नदी है, ये एक नदी है और इस नदी में पानी बह रही है। और इसी नदी के दोनों तरफ देखिए, इस नदी के दोनों तरफ एक एक टावर लगे हुए हैं। ये पहला टावर और ये दूसरा टावर है। और यहाँ पर ये ट्रांसमिशन वायर निकली हुई है। ये ट्रांसमिशन वायर आप देख पा रहे होंगे कि जस्ट नदी के ऊपर ही है। यहीं पर क्या लगेगा, स्ट्रैंड कुचालक लगेगा और ये हमेशा क्षैतिज अवस्था में इसको हम क्या करेंगे, लगा के रखते हैं। और ऊर्ध्वाधर की जब पूछे ऊर्ध्वाधर अवस्था में कौन लगता है, तो ये सस्पेंशन टाइप का, ये किस प्रकार का इंसुलेटर, सस्पेंशन इंसुलेटर, यहाँ सस्पेंशन इंसुलेटर जो है इसी को हम ऊर्ध्वाधर अवस्था में लगाते हैं और क्षैतिज अवस्था में स्ट्रेन इंसुलेटर को लगाया जाता है। तो ये स्थिति से रिलेटेड भी क्वेश्चन आया है और ये क्वेश्चन डीएमआरसी का क्वेश्चन है, है ना, याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है और दोबारा भी पूछा जा सकता है। एक ऐसा क्वेश्चन है जो बिल्कुल अलग है ट्रांसमिशन लाइन से, यहां से क्वेश्चन ये बन सकता है आपके लिए। ये क्वेश्चन मैंने इंपॉर्टेंट समझा इसलिए आपके सामने इसको प्रेजेंट कर दिया। देखिए संचरण लाइन में म्यूचुअल कंडक्टेंस का मान, एम का मान जो है वो कितना होता है, तो एम का मान जो है, एम क्या है, म्यूचुअल इंडक्टेंस है, और एम जो है ना म्यूचुअल इंडक्टेंस है, इसका मान 10 से अधिक होना चाहिए, 10 के बराबर होना चाहिए, 10 से कम या 10, या फिर म्यूचुअल इंडक्टेंस का मान 1 होना चाहिए। तो यहां पर देखिए 1 की तरफ आप मत जाइए, 1 की तरफ आप बिल्कुल भी मत जाइए, ये आपका एक नंबर दोस्तों मिस कर सकता है। आप जाइएगा एम जो है ना, एम का मान 10 से अधिक होता है, हमेशा हमेशा एम का मान कितना होना चाहिए, 10 का मान 10 से अधिक होना चाहिए, है ना। हमेशा जो आपका म्यूचुअल इंडक्टेंस है, जो आपका म्यूचुअल इंडक्टेंस है, इसका जो मान है ना हमेशा 10 से अधिक ही होना चाहिए, 10 से कम जो है वो नहीं होना चाहिए, 10 से हमेशा अधिक होना चाहिए और 10 से अधिक होता भी है। यही इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए, स्ट्रैंड कुचालक दक्षता के लिए सत्य कथन क्या है।
सत्य कथन क्या है? तो देखिए, अगर आप स्ट्रैंड कुचालक जो है ना, इसका स्थिति के बारे में भी देख लिए, इसका इस्तेमाल कहां पर होता है वो भी आपने देख लिया। अब इसकी एफिशिएंसी की बारी आती है, इसकी दक्षता की बारी आती है। तो जो दक्षता है ना, स्ट्रेन के आर पार वोल्टेज, यानी कि जो इसका डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है, डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कितना है, हर एक इंसुलेटर का 11 केवी है। तो वो वाली वोल्टेज डिस्क की संख्या, यानी कि ये एक वायर है और इसमें देखिए कई सारे डिस्क आपस में सीरीज में इस प्रकार से लड़ियों के रूप में लगे होते हैं। तो कितने सारे यहां पर डिस्क लगे हुए हैं, उस डिस्क की संख्या को, वोल्टेज, कौन सी वोल्टेज, ये लाइन में जो वोल्टेज चल रही है, ये जो लाइन में वोल्टेज चल रही है जिसको हम क्या कहते हैं, लाइन वोल्टेज। इस वाले लाइन वोल्टेज को आप मल्टीप्लाई करके डिस्क की संख्या के साथ स्ट्रेन के आर पार वोल्टेज जो 11 केवी वोल्टेज है, इसमें जब आप भाग दे देंगे तो इसकी एफिशिएंसी निकल के आ जाएगी, है ना। तो आंसर ऑप्शन नंबर ए ही होगा कि स्ट्रेन की, स्ट्रेन के आर पार वोल्टेज और डिस्क की संख्या गुणे वोल्टेज का मान, है ना। तो ये एक नया क्वेश्चन था आपके लिए। देखिए पावर सिस्टम से जितना भी हो सका ना, मोस्ट इंपोर्टेंट ढूंढ ढूंढ के क्वेश्चंस मैं आपके सामने रखा हूं, है ना। क्वेश्चन की कोई कमी नहीं है। गार्ड रिंग को और अन्य किस नाम से जानते हैं, इसको स्टैटिक शील्डिंग के नाम से जानते हैं। मैंने अभी आपको बता भी रखा है कि स्टैटिक शील्डिंग कहां पर होता है और इसका कनेक्शन डायरेक्ट किसके साथ होता है, अर्थ के साथ होता है, ठीक है ना। संचरण लाइन में प्रति इकाई विधि के द्वारा क्या ज्ञात किया जाता है, तो प्रति इकाई विधि जो होता है इसको हम कहते हैं, इसको कही जाती है पर यूनिट मेथड। इसको क्या कही जाती है, पर यूनिट मेथड। और ये जो पर यूनिट मेथड है ना, इस मेथड द्वारा क्या क्या किया जा सकता है, तो देखिए इसके द्वारा हम लाइन की, किसकी, ट्रांसमिशन लाइन की, लाइन की जो कैलकुलेशन होती है, सिस्टम की जो कैलकुलेशन होती है वो उसको ये आसान करता है। लाइन की जो कैलकुलेशन होती है उसको ये विधि क्या बनाता है, ये आसान बना देता है। और इसके अलावा देखिए जो आपका सिंगल लाइन डायग्राम होता है ना, जो सिंगल लाइन डायग्राम होता है, जो सिंगल लाइन डायग्राम होता है उसको समझने में ये मदद करता है, ठीक है ना। ये विधि इसको समझने में मदद करती है। और फॉल्ट करंट को कैलकुलेशन करने में आसानी होती है, है ना। फॉल्ट जो करंट होता है इसको कैलकुलेशन करने में, कैलकुलेशन करने में ये क्या करता है, मददगार होता है। और सर्किट ब्रेकर की रेटिंग, जो सर्किट ब्रेकर की रेटिंग यानी कि इस सिस्टम में किस रेटिंग का सर्किट, सर्किट ब्रेकर लगा हो, लगाना चाहिए, उसकी रेटिंग को कैलकुलेशन करने में भी ये क्या करता है, मदद करता है। तो संचरण लाइन में जो प्रति इकाई विधि है, पर यूनिट विधि है, इसके द्वारा क्या ज्ञात किया जाता है, फॉल्ट करंट, है ना। फॉल्ट करंट का कैलकुलेशन आसानी से कर सकते हैं। सर्किट ब्रेकर किस रेटिंग का हम लगाएंगे इस संचरण लाइन में, उसकी रेटिंग के बारे में ये आसानी से बता सकता है। और लाइन की कैलकुलेशन, सिस्टम की कैलकुलेशन, सिंगल लाइन डायग्राम जो होता है ना, इसको समझने में थोड़ा ये हेल्प करता है। तो बी तथा सी जो है ये दोनों इसके करेक्ट आंसर हो जाएंगे।
लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, किसी संचरण सिस्टम की इंडक्टिव रिएक्टेंस को घटाने के लिए किस विधि का इस्तेमाल किया जाता है? तो हम इसमें देखिए संचरण सिस्टम में डबल लाइन है ना, संचरण सिस्टम जो होता है इसमें डबल लाइन हम प्रयोग करके भी इसको हम घटा सकते हैं इंडक्टिव रिएक्टेंस को, और बंडल्ड कंडक्टर का प्रयोग करके भी। देखिए जो बंडल कंडक्टर है ना, अगर हम बंडल, बंडल कंडक्टर का प्रयोग करेंगे, बंडल कंडक्टर का अगर हम यूज करते हैं तो एक्चुअल में होता क्या है कि जो इसकी एरिया होता है ना, जो वायर की जो एरिया होता है वो एरिया क्या हो जाती है, घट जाती है, जिससे वायर का जो इंडक्टेंस का मान होता है वो भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है, जिससे जो एक्सल है लाइन का वो भी कम हो जाती है, लेकिन जो रिएक्टिव पावर है, जो रिएक्टिव पावर है ये बढ़ जाती है। देखिएगा ये जो एक्सल होता है इसका फॉर्मूला आपको याद होगा, एक्सल बराबर क्या होता है, टू पाई एफ एल। अगर यहाँ पर आप देख रहे हैं कि L का मान कम हुआ है तो एक्सएल का भी मान कम हुआ है। देखिए इंडक्टेंस क्या है, L है, और ये कम हुआ तो एक्सएल भी कम हो गया। और जो आपका ये होता है रिएक्टिव पावर, ये किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है, एक्सएल के व्युत्क्रमानुपाती होती है। और जैसे ही आपका ये एक्सएल यहाँ पर कम हुआ है तो रिएक्टिव पावर यहाँ पर क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और ये देखिए फाइनल रिएक्टिव पावर क्या हो, हो चुका है, बढ़ चुका है। तो इसीलिए बंडल कंडक्टर के द्वारा और संचरण सिस्टम में डबल लाइन ले जा करके हम क्या कर सकते हैं, इंडक्टिव रिएक्टेंस का मान को हम घटा सकते हैं। ये क्या है, इस विधि का इस्तेमाल किया जाता है बंडल कंडक्टर और डबल लाइन सिस्टम। ये क्या है, एक मेथड है। आप देखते होंगे कि जो टावर के द्वारा पावर को ट्रांसमिट किया जा रहा है बहुत अधिक हाइट पर, उसमें एक से अधिक तार गए हुए होते हैं पैरेलल ही, है ना, पैरेलल में। तो वो ऐसा क्यों करते हैं, डबल लाइन हम इसलिए ले जाते हैं किसी एक टावर के द्वारा क्योंकि हम इंडक्टिव रिएक्टेंस को कम करते हैं। ये एक मेथड होता है। और एक ही टावर के द्वारा अगर हम दो दो लाइन ले जाते हैं तो और भी हम मैक्सिमम टावर, मैक्सिमम पावर को सॉरी ट्रांसफर कर सकते हैं, है ना। तो दो दो हमें बेनिफिट मिलता है। और बंडल कंडक्टर के प्रयोग द्वारा हम क्या कर सकते हैं, पहला तो इंडक्टिव रिएक्टेंस को घटा सकते हैं और दूसरा क्या होता है, हम स्किन इफेक्ट को भी कम कर सकते हैं, है ना। तो दो दो फायदा होता है। तो यही था दोस्तों टोटल। देखिएगा आज हम 150 क्वेश्चन यानी कि 10 क्लास में हमने 150 क्वेश्चनों को सॉल्व किया और हर क्वेश्चन का देखिए कितना फुल डिटेल्स आपके नोटबुक तक पहुंचा रहे हैं। इन सभी डिटेल्स का आप चाहते हैं रिवीजन के समय ये कंटेंट हमें मिल जाए, आप नोटबुक आपके पास हो सकता है अभी कलम ना हो, हो सकता है आप ऐसे जगह पर बैठ के क्लास देख रहे हो जहां पर नोटबुक भी आपके साथ ना हो, ना ही आपके पास कलम हो, तो फिर इसको पीडीएफ के रूप में आप ले सकते हैं, देख सकते हैं। और NiMi Technical Classes के नाम से टेलीग्राम पर एक चैनल हमने बना रखा है, वहीं पर जितना भी क्लास लेते हैं, जितना भी रेलवे से संबंधित, जितना भी सिलेबस से संबंधित और जितना भी आपका नई नई भर्तियां आती हैं उससे संबंधित जो भी pdf होता है उसको टेलीग्राम पर ही हम अपलोड करते हैं, है ना। तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा नेक्स्ट सेशन अब किस पर लिया जाए, है ना, क्योंकि आप ही के डिमांड के अकॉर्डिंग मुझे चलना है। जिस चीज़ की ज़रूरत आपको होगी वही चीज़ आपको सबसे पहले दिया जाएगा, है ना। तो चलिए दोस्तों, कमेंट जरूर कीजिएगा, हमें आपके कमेंट का इंतजार है और जब आप कमेंट करेंगे तो हमें पता चलेगा कि आपको किस यूनिट किस यूनिट का जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए, है ना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बिल्कुल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी साथ में दबाते जाइए ताकि नोटिफिकेशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम ना रहे। Thank you.